Wishing you a very good morning dear students. मैं हूं मुदिता और आप सभी का हार्दिक स्वागत है MuDita IAS WaRriors पर। आज हम करने वाले हैं Class 9th की worksheet नंबर 22 और आज है 24 August 2020। तो हम Class 9th की worksheet सॉल्व करने से पहले सबसे पहले जो कॉन्सेप्ट दिया हुआ है उसे थोड़ा सा पढ़ेंगे, जिससे आपको समझ में आ जाए। आंसर ऐसा ना हो कि बस आप लिख रहे हैं, आपको समझ में आ जाए। उसके बाद मैं आपको सारे आंसर रिटर्न में लिखवा दूंगी और दे भी दूंगी, वहाँ से आप कॉपी कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप अपना नाम और क्लास टीचर का नेम फिल कर लेंगे। हम science Class 9th का English Medium में सॉल्व करने वाले हैं। तो हमने लास्ट क्लास में या लास्ट worksheet में क्या पढ़ा था, थोड़ा सा रिकॉल कर लीजिए। आज हमको पढ़ना है the fundamental unit of life. इसी चैप्टर का हमने थोड़ा सा पार्ट पहले पढ़ा था। उसमें क्या पढ़ा था? उसमें पढ़ा था about nucleus, what is nucleus, what is cytoplasm, what is DNA. ठीक है, थोड़ा सा आप रिकॉल करेंगे तो अच्छा रहेगा। हमने पढ़ा था कि ये एक सेल होता है, सेल के सेंटर में होता है न्यूक्लियस, यहाँ कुछ फ्लूइड्स होते हैं, लिक्विड होता है जिसको साइटोप्लाज्म कहा जाता है। और इस न्यूक्लियस के बारे में पढ़ा था कि न्यूक्लियस के अंदर एक मटेरियल होता है जिसको कहते हैं डीएनए। ठीक है बेटा, डीएनए से ही हमारी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र होती है एक इंसान से दूसरे में या फिर पेरेंट से चाइल्ड में। और हमने पढ़ा था कि आरएनए होता है। ठीक है, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी थी। प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक सेल्स क्या होते हैं इनके बारे में पढ़ा था। तो ये सब हमने पढ़ा था, आपको याद आ गया होगा। अब मेरे को आप फटाफट से डीएनए का फुल फॉर्म बता दीजिए कमेंट बॉक्स में, जिससे आपका रिकॉल हो जाएगा, एक बार रिवाइज हो जाएगा। चलिए फिर से देख लेते हैं। यह है हमारी एज यूजुअल जिज्ञासा दीदी और ये है ज्ञान भैया जो क्वेश्चन पूछते हैं। तो इस बार फिर से ज्ञान भैया जो हैं वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं। जिज्ञासा दीदी, what is protoplasm and how does a cell perform various life processes. तो ये जिज्ञासा से पूछ रहे हैं कि प्रोटोप्लाज्म क्या होता है दीदी, प्रोटोप्लाज्म क्या होता है। बेटा आप ध्यान से सुनना, साइटोप्लाज्म हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था, अब हम प्रोटोप्लाज्म के बारे में पढ़ रहे हैं। तो प्रोटोप्लाज्म क्या होता है और how cell perform various life process, कोई भी सेल अपना लाइफ प्रोसेस कैसे परफॉर्म करता है। अब जो ये जिज्ञासा दीदी हैं, आपकी दीदी की तरह ये एग्जाम्पल दे रही हैं और समझा रही हैं ज्ञान को। ज्ञान, as we know the every cell at the three feature part in, her cell में तीन बेसिक फीचर पार्ट होते हैं, वो क्या क्या हैं? Plasma membrane, nucleus and cytoplasm. किसी भी सेल में तीन मेजर चीज़ें होती हैं जो सब में होती हैं। एक तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन, देखिए ये सेल होता है, सेल की एक कवरिंग लेयर होती है आउटर मोस्ट, जिसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं। और ये मेम्ब्रेन क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है, ठीक है, सेल को। और साथ में ये सेलेक्टिवली भी होती है, कुछ इंपॉर्टेंट पार्टिकल्स को ही आने और जाने देती है। आपने पढ़ा होगा सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होती है, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें होते हैं। The fluid inside the cell that is covered by plasma membrane is called cytoplasm. और इस सेल के अंदर जो फ्लूइड भरा होता है, एक लिक्विड भरा होता है जो मेम्ब्रेन से कवर होता है, इसको हम क्या कहते हैं, साइटोप्लाज्म कहते हैं।
Apart from nucleus, these are specialized very minute structure present in the cytoplasm called cell organelle. आज हमें क्या पढ़ना है, सेल ऑर्गेनेली के बारे में पढ़ना है। तो यहाँ पे जिज्ञासा कह रही है कि आपको ये तो पता है कि यहाँ न्यूक्लियस होगा, यहाँ साइटोप्लाज्म भरा होगा, इसके साथ में छोटे-छोटे से कुछ ऑर्गेनेली होती हैं, छोटे-छोटे कुछ सब्सटेंस होते हैं जिनको क्या कहा जाता है, जिनको कहा जाता है सेल ऑर्गेनेलीज। ठीक है, the main cell organelle present in eukaryotic cell are, जो यूकैरियोटिक सेल होते हैं उसमें मेन सेल ऑर्गेनेली कौन-कौन सी होती हैं, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिसे ई आर कहते हैं, गोल्गी apparatus, lysosome, plastids, vacuoles, mitochondria. ठीक है, ये कुछ हैं जो सेल ऑर्गेनेली होती हैं। अब आप बोलेंगे कि मैम सेल ऑर्गेनेली क्या होती है, तो देखो ये आपका सेल है, ठीक है, ये न्यूक्लियस है, इसके अंदर एक लिक्विड भरा है। अब इसके अंदर कुछ यहाँ पे छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है, जिनको सेल ऑर्गेनेली कहा जाता है। और ये जो सेल पार्टिकल्स हैं, ठीक है, जो सेल ऑर्गेनेलीज हैं, सेल के अंदर जो छोटे पार्टिकल्स हैं उन्हें सेल ऑर्गेनेली कह रहे हैं। इनके क्या फंक्शन होते हैं, तो सबके अलग-अलग फंक्शन होते हैं। इस तरीके से एक मैं एग्जांपल से समझाती हूँ कि जैसे घर में क्या है, आप हैं, आपका भाई है, मम्मी है, पापा हैं, तो सबके कुछ स्पेसिफिक काम है कि एक का काम है कुकिंग करना, ठीक है, एक का काम है कि, अ, सफाई करना, एक का काम है ये पर्टिकुलर काम डिवाइड किए होते हैं ना, इसका खाना बनाना है, इसका कपड़े धोना है। इसी तरह क्लास में आपने काम डिवाइड किए होते हैं कि इस बच्चे का ये काम है, इस ये मॉनिटर है क्लास का, इसको सारे टीचर को नोटिस देना है। इसी तरह हमारे सेल में ये अलग-अलग ऑर्गेनेली अलग-अलग काम करती हैं। किसी का काम होता है एनर्जी स्टोर करना, किसी का काम होता है ग्रोथ में हेल्प करना। तो आपकी पूरी बॉडी सेल से ही तो बनी हुई है और ये सेल जो सारे फंक्शन परफॉर्म करते हैं उसी से आप कोई एक्टिविटी कर पाते हैं। तो ये जो आपको बताया है गोल्गी एपरेटस, इसके अलावा प्लास्टिड्स, इन सब के अलग-अलग काम होते हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है। Each cell, each cell organelle carries out some very crucial and specific function in cell like production of storage of protein, lipids, energy, waste disposal. ठीक है, तो ये इनके फंक्शन होते हैं। क्या होते हैं, सबके अलग-अलग काम होते हैं। जैसे स्टोरेज ऑफ प्रोटीन, हमारे सेल्स में प्रोटीन को स्टोर करना, एनर्जी को स्टोर करना, वेस्ट डिस्पोजल करना, कि जो वेस्ट होता है आप उसे भी तो एक्सक्रीट करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड इनहेल एक्सहेल भी तो करते हैं, बॉडी से स्वेटिंग होती है। इसके अलावा वेस्ट ये सारा डिस्पोज करते हैं। The living of plant cell including cytoplasm, nucleus and other organelle known as protoplasm. तो जितने भी लिविंग चीज़ें हैं सेल के अंदर, एक सेल के अंदर आपको पता है साइटोप्लाज्म है, बहुत सारी ऑर्गेनेली हैं, तो इन सारी चीज़ों को पूरे को मिलाकर आप क्या कहते हैं, साइटोप्लाज्म। एक तरीके से समझिए, ये सेल है, ये न्यूक्लियस है, इसके अंदर क्या भरा हुआ है? साइटोप्लाज्म भरा हुआ है और इसके अंदर छोटी-छोटी सेल ऑर्गेनेली हैं। तो सेल ऑर्गेनेली और ये जो साइटोप्लाज्म है, इस पूरे को मिलाकर क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है प्रोटोप्लाज्म। ठीक है, साइटोप्लाज्म उसके अंदर का लिक्विड है और इस पूरे को मिला के क्या कहा जाता है? प्रोटोप्लाज्म कहा जाता है। तो आपको समझ में आ गया प्रोटोप्लाज्म क्या होता है। अब फिर से ये क्वेश्चन करता है, आपको पता है कि बच्चे को एक जवाब दो तो वो दूसरा क्वेश्चन करता है। तो ज्ञान फिर से पूछता है, दीदी व्हाट आर मेटाबॉलिक प्रोसेस। अब ये बताइए कि मेटाबॉलिक प्रोसेसेस क्या होते हैं। तो दीदी बोलती हैं Gyan, to perform various life process by living being different type of chemical reaction are taking place inside the cell. Chemical reaction आप सब जानते हैं कि एक चीज़ में दूसरी चीज़ मिलाई जाए तो कुछ नया बनता है, जिसको केमिकल रिएक्शन कहा जाता है, रसायन कहा जाता है। तो ये कह रही हैं कि क्या होता है, आपको पता है कि हमारा जो सेल है अलग-अलग फंक्शन परफॉर्म करता है, अलग-अलग काम करता है। ठीक है, तो उन काम को करने के लिए वो कई तरह की केमिकल रिएक्शन करता है और ये सारी केमिकल रिएक्शन कहाँ होती हैं? आपके सेल के अंदर होती हैं। In different chemical reaction either some substance is formed, ठीक है, और substance break down into other compound. और इन रिएक्शन की वजह से कुछ नई चीज़ें बनती हैं और कुछ चीज़ें ब्रेक डाउन होके दूसरे कंपाउंड्स में कन्वर्ट होती हैं। ठीक है, जैसे आप जो खाना खाते हो, आप कहते हो खाना क्यों खाते हो, सिंपल सा जवाब बताइए, आप खाना क्यों खाते हो? एनर्जी के लिए खाना खाते हो। तो जो आप खाना खाते हो वो पहले आपकी बॉडी में सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट होता है, ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है। और जब वो ग्लूकोज, उस ग्लूकोज में जब आप सांस लेते हो, ऑक्सीजन मिलती है, तो उसका बर्निंग होती है, खाने का बर्निंग होता है। कैसे होता है? ऑक्सीजन से वो किस में कन्वर्ट होता है? एनर्जी में, और आपके सेल्स में स्टोर हो जाता है। तभी तो आपको खेलने की, सोने की, काम करने की जो शक्ति मिलती है वो कहाँ से मिलती है? एनर्जी से। और एनर्जी कहाँ पे होती है? सेल में स्टोर होती है। ऑल दीज केमिकल रिएक्शन, ठीक है, तो ये केमिकल रिएक्शन होती रहती हैं जिससे कुछ चीज़ें टूटती हैं, नए सेल बनते हैं, पुराने सेल रिपेयर होते हैं, तो ये सारा काम सेल के अंदर होता रहता है। All these chemical reaction occurring inside the cell are known as metabolic process. और जितनी भी तरह की ये सेल की रिएक्शंस होती हैं सेल के अंदर, उन सबको क्या कहा जाता है? मेटाबॉलिक प्रोसेस, क्योंकि ये लाइफ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। These are constantly taking place in body, और ये कंटिन्यूअसली बॉडी में चलती रहती हैं। आप सो रहे हो, जाग रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, ये चलती रहती हैं। अगर ये रुक जाएंगी तो हमारी लाइफ ही रुक जाएगी, हम ही रुक जाएंगे। और प्लांट और एनिमल दोनों में चलती रहती हैं। ठीक है, metabolic is a generic term that use to describe all chemical reaction involving maintaining living state of cells and the organism.
तो ये एक टर्म है जो डिस्क्राइब करती है जितनी भी तरह की रिएक्शन होती हैं, मेंटेन करती हैं जो लिविंग स्टेट को, ऑर्गेनिज्म को, वो सिंपल डिस्क्राइब करता है मेटाबॉलिक प्रोसेस। यहाँ पे तो आप सिंपल से पढ़ रहे हो मेटाबॉलिक प्रोसेस, लेकिन अगर आप science लेते हो और बायोलॉजी लेते हो इलेवेंथ में तो इसके बारे में आपको बहुत अच्छे से समझाया जाता है। अगर किसी को science पसंद हो तो वो आगे जाके इसको पढ़ेगा। इसके बाद यहाँ पे आपको डायग्राम दिखाया हुआ है प्लांट सेल का और एनिमल सेल का। तो देखिए ज़रा थोड़ा सा ध्यान दीजिए, जो राउंड स्ट्रक्चर आपको दिखाया हुआ है ये आपका है एनिमल सेल्स, यानी हमारे सेल्स। हम भी एनिमल है। प्लांट जो science है, science में केवल दो चीज़ होती हैं, प्लांट और एनिमल। तो वी आर ऑल्सो एनिमल, तो हम किस में आते हैं, एनिमल की कैटेगरी में आते हैं। तो ये हमारे सेल्स हैं और ये प्लांट सेल्स हैं, ठीक है। प्लांट भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, आपको पता है। तो ज़रा बच्चों थोड़ा ध्यान से देखिए इनकी स्ट्रक्चर को। सबसे पहले देखिए कि जो प्लांट सेल है और एनिमल सेल, उसमें आपको क्या अंतर नज़र आ रहा है। एक बात जो आपने पढ़ी है सबसे पहले वो देखिए, यहाँ पे क्या है, बड़ा सा होल है प्लांट में, लेकिन एनिमल में क्या है, छोटा सा होल है, ठीक है। इसे वैक्यूल कहा जाता है। इसके बाद देखिए जो ये प्लांट सेल है इसमें क्या होता है, सबसे बाहर एक मोटी सी कवर होती है जिसको क्या कहते हैं, सेल वॉल। समझ लीजिए गार्ड है, आपके स्कूल के बाहर गार्ड खड़ा होता है ना, वैसे ये सेल के बाहर गार्ड खड़ा हुआ है। लेकिन जबकि एनिमल में क्या होता है, इसमें होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, डायरेक्ट एक मेम्ब्रेन होती है, वो भी कवर करने के लिए होती है, पर एक मेम्ब्रेन होती है, ठीक है। उसके बाद सेल वॉल के बाद इसमें मेम्ब्रेन होता है जिसको मेम्ब्रेन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं। तो पहले सेल वॉल उसके बाद मेम्ब्रेन, लेकिन एनिमल में क्या होता है, डायरेक्ट मेम्ब्रेन होती है। इसके अंदर छोटा वैक्यूल, इसके अंदर बड़ा वैक्यूल। अपने लास्ट क्लास में एक और चीज़ पढ़ी थी, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल, उसका डिफरेंस भी किया था, उसको एक बार रिवाइज कर लीजिए कि यूकैरियोटिक सेल क्या होता है, जिसका ये सेल मेम्ब्रेन होता है, और प्रोकैरियोटिक जिसका सेल मेम्ब्रेन नहीं होता है। अब इसके अंदर देखिए क्या-क्या चीज़ें होती हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, गोल्गी एपरेटस, ठीक है, इसके अलावा गोल्गी एपरेटस होता है, लाइसोसोम होता है, माइटोकॉन्ड्रिया होता है। ये छोटे-छोटे जो आपको दिखाए हुए हैं ना, इन्हीं को बोलते हैं सेल ऑर्गेनेलीज, और सबका अलग-अलग फंक्शन होता है। वही अगर आप इलेवेंथ में बायोलॉजी पढ़ते हैं ना, तो इस एक एक वर्ड जो पढ़ रहे हैं इन सब पे एक एक चैप्टर मिलेगा आपको। माइटोकॉन्ड्रिया जो आपकी एनर्जी स्टोर होती है, जो आप खाना खाते हैं वो एनर्जी एटीपी की फॉर्म में स्टोर होती है। वैसे ये आपको आपके लेवल पे जानना ज़रूरी नहीं है, पर मैं बता दे रही हूँ, एटीपी की फॉर्म में स्टोर होती है और यहीं पे स्टोर होती है माइटो माइटोकॉन्ड्रिया में, इसलिए इसको पावर हाउस भी कहा जाता है। कई बार बोर्ड में बच्चों के क्वेश्चन आ जाता है कि सेल के किस पार्ट को पावर हाउस कहा जाता है, what is power house of the cell, तो that's mitochondria call the power house of the cell. इसके अलावा न्यूक्लियस दिखाना है आपको, ठीक है, सेंट्रियोल्स दिखाना है, ये छोटे-छोटे सेंट्रियोल्स होते हैं, ठीक है। ये सारा हो गया आपका किसका, एनिमल सेल का। अब थोड़ा सा प्लांट सेल को देख लीजिए, इसमें भी गोल्गी एपरेटस होता है, ठीक है, इसके अलावा रफ ईआर होता है, एंडोरेक्टुकुलम, ठीक है, इसके अलावा आपका साइटोप्लाज्म होता है, सेल वॉल होता है, गोल्गी एपरेटस होता है। तो ये पूरा स्ट्रक्चर है, पेपर में बनाने को आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है।
इसके बाद हम क्वेश्चन देख लेते हैं आपको क्या क्या सॉल्व करना है फटाफट से, फिर मैं आपको आंसर लिखवा देती हूँ। Draw a neat diagram of plant and animal cell and label its component. तो आपको डायग्राम बनाना है प्लांट सेल और एनिमल सेल का, और लेबलिंग मतलब उनके सारे नाम लिख लें। देखो science में डायग्राम बहुत सुंदर बनाने की ज़रूरत नहीं होती, लेबलिंग करने की ज़रूरत होती है कि बनाया और ये सेल वॉल है, ये ये है, सबके नाम अच्छे से करना ज़रूरी होता है। तो फर्स्ट क्वेश्चन, सेकेंड में करना है what are metabolic process, give one example. Third है differentiate between plant animal cell और what where is cytoplasm located. चलिए फटाफट से आंसर सॉल्व करते हैं। सबसे पहले जो हमारा क्वेश्चन है question number one, question number one है हमारा कि आपको डायग्राम ड्रॉ करना है। Draw a neat diagram of plant and animal cell and label its important cell organelle. तो देखो अगर आपको सारे सेल ऑर्गेनेली नहीं भी बनाना तो भी आपको कुछ इंपॉर्टेंट बनाना है। जैसे ये प्लांट सेल बनाया तो उसमें एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आप जब ड्रॉ करेंगे कॉपी में तो इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं, कुछ थोड़ा रेक्टेंगुलर सा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप थोड़ा बड़ा सा होल बनाएंगे, ठीक है। न्यूक्लियस जो है, न्यूक्लियस ये रहा, तो न्यूक्लियस को थोड़ा साइड में यहाँ पे दिखा के इसको बोलेंगे न्यूक्लियस है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, सेल वॉल ज़रूरी है दिखाना, ज़रूरी नहीं है सारी चीज़ें दिखाएं, पाँच से सात चीज़ें दिखानी ज़रूरी है। सबसे पहले सेल वॉल, सेल वॉल के नीचे मेम्ब्रेन, ये आपका वैक्यूल दिखाना ज़रूरी है। इसके अलावा ये आपका न्यूक्लियस दिखाना ज़रूरी है। इसके अलावा आपका साइटोप्लाज्म, प्रोटोप्लाज्म, गोल्गी अपरेटस, इस तरीके से पाँच छः चीज़ों को आप लेबल कर दीजिए, मतलब उसका नाम दिखा दीजिए। इसके बाद दूसरा डायग्राम आपको बनाना है एनिमल सेल का। एनिमल सेल का स्ट्रक्चर बच्चों थोड़ा सा गोल होता है, सर्कुलर होता है थोड़ा सा, ठीक है। तो इस तरीके से बना सकते हैं। न्यूक्लियस आपका सेंटर में होगा और बीच में होल होगा, और इसमें डायरेक्ट प्लाज्मा मेम्ब्रेन आपको दिखानी है, गोल्गी अपरेटस, साइटोप्लाज्म, लाइसोसोम और माइटोकॉन्ड्रिया, इतनी चीज़ें आपको दिखानी है। बाकी आप अगर याद कर लेते तो ठीक है, वरना स्टार्टिंग की जो पांच चीज़ें हैं ये आपको दिखाना कंपलसरी है। तो मुझे आशा है कि आप ड्रॉ तो बिल्कुल कर लेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। What are metabolic process, give one example. तो मेटाबॉलिक प्रोसेस का आंसर आप कैसे लिखेंगे, देखिए different type of chemical reaction occurring inside the cell. बहुत सही तरह की केमिकल रिएक्शन होती है हमारी सेल में। In these chemical reaction either some substance is formed और a substance is broken down to form another compound is known as metabolic process. मतलब जो हमारा सेल होता है उस सेल में बहुत सारी केमिकल रिएक्शन होती हैं, ठीक है, और उन केमिकल रिएक्शन में आइदर आइदर सब्सटेंस फॉर्म हो सकता है, कुछ सब्सटेंस बनते हैं और कुछ सब्सटेंस टूट के अनदर कंपाउंड में कन्वर्ट होते हैं। इसको क्या कहा जाता है, मेटाबॉलिक प्रोसेस कहा जाता है। आप हर आंसर का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके अलावा मैं सारे आंसर टेलीग्राम पे डाल देती हूँ, तो आप वहाँ से भी लिख सकते हैं। इसका एक एग्जाम्पल भी आपको देना है तो एग्जाम्पल लिखेंगे break, break down of glucose to produce energy. जो आप खाना खाते हैं वो क्या बनता है, ग्लूकोज, और वो ग्लूकोज किसमें कन्वर्ट होता है, एनर्जी में। तो ये किसका एग्जाम्पल है, मेटाबॉलिक प्रोसेस का एक एग्जाम्पल है। और अगर आप रिएक्शन याद कर सकते हैं तो रिएक्शन लिख दें, आपको और अच्छे मार्क्स मिलेंगे। ग्लूकोज का ये फॉर्मूला होता है C six H twelve O six. जब इसमें ऑक्सीजन मिलती है, जब आप सांस लेते हैं ऑक्सीजन मिलती है तो वो बन जाता है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वेपर। आप जब सांस लेते हैं तो ऐसे करके कभी आपने देखा है मुंह से वाटर वेपर निकलती है, यानी भाप निकलती है, तो वो कैसा होता है, अंदर सेल में रिएक्शन होती है उसकी वजह से ही। तो आप ऑक्सीजन इनहेल करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, उसके साथ वाटर वेपर भी निकलता है जिसको एच टू ओ बोलते हैं। एच टू ओ पानी होता है, तो वाटर वेपर का फॉर्मूला भी एच टू ओ होता है। तो बेटा आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है difference between plant cell and animal cell. अभी मैंने आपको दिखाया अच्छे से प्लांट सेल एनिमल सेल, अब उसके आपको डिफरेंस लिख के बताने हैं। तो एक टेबल की फॉर्म में अगर लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और याद करने में आसानी रहेगी। सबसे पहले हम बात करते हैं प्लांट सेल की। तो plant cell have cell wall और animal cell have do not cell wall. आपने देखा था कि एनिमल सेल में सीधा प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, जबकि प्लांट सेल में क्या होता है, पहले मेम्ब्रेन फिर उसके बाहर सेल वॉल होता है। दूसरा डिफरेंस है a plant cell contain a large singular vacuole. बहुत बड़ा सा छेद देखा था ना, बीच में होल होता है, उसे क्या बोलते हैं, लार्ज सिंगुलर वैक्यूल। जबकि animal cell have many smaller vacuole, और एनिमल सेल में छोटे-छोटे बहुत सारे वैक्यूल्स होते हैं। ठीक है, plant cell have fixed and rectangular shape. जो प्लांट सेल होता है वो फिक्स होता है और रेक्टेंगुलर शेप का होता है। उसका मतलब क्या होता है, जो उसकी शेप होती है ना वो रेक्टेंगुलर होती है और थोड़ी फिक्स होती है। क्यों? जिससे वो आराम से सारे प्रोसेस कर सके। जबकि एनिमल सेल कैसा होता है, मोस्टली राउंड होता है या इरेगुलर होता है, फिक्स नहीं होता, वो अपनी शेप थोड़ी थोड़ी चेंज करता है, तो इरेगुलर कह सकते हैं या मोस्टली राउंड कह सकते हैं। Plant cell do not have do not have centrosome and lysosome. जो प्लांट सेल है उसमें सेंट्रोसोम और लाइसोसोम नहीं होता, मैंने आपको लाइसोसोम दिखाया था। एनिमल सेल में सेंट्रोसोम और लाइसोसोम होता है। ठीक है, तो दो चीज़ें याद रखनी है, प्लांट सेल में सेल वॉल होता है पर एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं होता, और प्लांट में लेकिन ये सेंट्रोसोम लाइसोसोम नहीं होता, एनिमल में ये होता है। इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है where is cytoplo-, where is cytoplasm located. हमारा जो साइटोप्लाज्म है वो कहाँ लोकेटेड होता है, तो cytoplasm is located inside the cell. ये तो आप अच्छा आसान से आंसर दे सकते हैं कि ये हमारा सेल है, इसके अंदर ही साइटोप्लाज्म लोकेटेड होता है।
सारे क्वेश्चन के आंसर हो गए, इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और ये क्वेश्चन नंबर थ्री था, ठीक है, यहाँ पे भी टू पड़ गया है और यहाँ पे भी टू पड़ गया है, तो ध्यान दें ये क्वेश्चन नंबर टू है, ये क्वेश्चन नंबर आपका थ्री है, ये क्वेश्चन नंबर फोर है। तो बेटा यहाँ पे हमने science की worksheet को सॉल्व कर लिया है। आपके लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि हम इस चैनल पर एक सीरीज़ लाने वाले हैं, ठीक है, science की, मैथ या एसएसटी पर। वो सीरीज़ तभी स्टार्ट होगी जब बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा वोट करेंगे। तो एक वीडियो डाला था मैंने कल जिसमें ये कहा गया था कि आपको वोट करना है कि आप किस क्लास की अलग से सीरीज़ चाहते हो, मतलब जो worksheet है उसके अलावा एक मास्टर क्लास जिसमें आसानी से आपको समझाया जाएगा चैप्टर science मैथ। तो आप जिस सब्जेक्ट को वोट करोगे कि मैम इस सब्जेक्ट की क्लास शुरू हो, तो हम उस सब्जेक्ट की जल्दी से जल्दी क्लास शुरू करेंगे। उस वीडियो को मैं लास्ट में लगा दूंगी एंड स्क्रीन पे, ठीक है, वहाँ से आप क्लिक करके देख के प्लीज़ उसको वोट करें कि आप किस सब्जेक्ट की क्लासेस चाहते हैं। और कोई भी डाउट हो तो वो आप पूछ सकते हैं। इन आंसर को टेलीग्राम पे भी जाके देख सकते हैं, वहाँ से डायरेक्ट नोट डाउन कर सकते हैं। Thank you so much for watching dears.